कभी नंगे पैट चलते थे, गैराज में रहते थे अनिल कपूर, दिल्चस्प है स्ट्रगल से अमीरी तक की स्टोरी अनिल कपूर ने बॉलिवुड में कई सूपर डूपर हिट फिल्में दी हैं, हाला कि अनिल के लिए फिल्म इंडस्ट्री में भहचान बनाना आसान नहीं था करियर के शुरुवाती दिनों में उन्हें काफी संघर्ष करना पड़ा था बॉलिवुड के मिस्टर इंडिया और सदा बहार हीरो अनिल कपूर पिछले चार दशकों से बॉलिवुड पर राज कर रहे हैं 66 साल की उम्र में उनकी फिटनेस आज भी अच्छे अच्छों को मात देती है उनको देख कर उनकी उम्र का अंदाजा लगाना मुश्किल है आज वो बॉलिवुड के सफलतम अभीनेताओं में से एक है हेलो दोस्तों आप सभी का हमारे चैनल चीत पक्की में स्वागत है उनके पास दौलत, शोहरत, शांदार बंगला, महंगी गाडिया सब कुछ है लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि वो हमेशा से इत्ते अमीर नहीं रहे एक वक्त ऐसा भी था जब उनके परिवार को हिंदी सिनेमा के शो मैन राज कपूर के गैराज में रहना पड़ा था अनिल कपूर तीन दशक से फिल्म इंडस्ट्री के संग चुड़े हुए हैं और अभी भी कई सारी फिल्मों में अभीने कर रहे हैं अनिल कपूर ना केवल एक उंदा कलाकार है बलकि एक प्रड्यूसर भी है और इन्होंने कई फिल्में बना रखी हैं अनिल कपूर के परिवार का नाता शुरू से ही बॉलिवुड इंडस्ट्री के साथ रहा है लेकिन इसके बावजूद भी अनिल कपूर को इस इंडस्ट्री में अपना करियर बनाने के लिए काफी स्ट्रगल करना पड़ा था और आज अपने इसी स्ट्रगल के बदौलत ही इन्होंने भारतिय मुवीज के अलावा इंटरनेशनल मुवीज में भी काम कर रखा है आज हम लेकर आए हैं आपके लिए एक और मोटीवेशनल रियल लाइफ स्टोरी और आज की स्टोरी है फेमस एक्टर अनिल कपूर की स्टोरी की शुरुबात करने से पहले अगर आप हमारे चैनल जीत पक्की पर नए हैं तो पहले जल्दी से जाके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि ऐसी ही मोटीवेशनल स्टोरी आपको देखने को मिल सके तो चलिए जानते हैं अनिल कपूर के एक्टर बनने तक के सफर के बारे में बॉलिवुट के एवल ग्रीन एक्टर अनिल कपूर जिने स्टार्डम पाने के लिए काफी संघश करना पड़ा चलिए जानते हैं बॉलिवुड के सूपर स्टार अनिल कपूर के फर्ष से अर्ष तक पहुचने की स्टोरी इनका जन्म सन 1956 में महारास्टर राज्य के मुंबई शहर में हुआ अनिल कपूर जाने माने निर्देशक सुरेंद्र कपूर के बेटे हैं सुरेंद्र कपूर जब पहली बार मुंबई आये तो उनके पास रहने के लिए भी ठिकाना नहीं था जिसके बाद उन्हें अभिनेता राज कपूर ने सहारा दिया शुरुवाती दिनों में अनिल कपूर को अपने परिवार के साथ राज कपूर के गैराज में रहना पड़ा था उसके बाद अनिल कपूर का परिवार कई सालों तक मुंबई में चौल में रहा था बाद में समय के साथ उनकी स्थिती में सुधार आते गया उन्हें बॉलिवुड में काम मिलने लगा उनकी फिल्म में चलने लगी दर्शकों के बीच में पसंद किये जाने लगे और फिर उन्होंने कभी भी पीछे मुढ कर नहीं देखा अनिल बॉलिवुड के सूपर स्टार बने गेराज में किया काम अनिल कपुर आज काफी शानदार लाइफ जीते हैं मुंबई में उनका शानदार बंगला है और लगजरी गाड़ियों से लेकर नौकर चाकर की कोई कमी नहीं है लेकिन अनिल कपुर की लाइफ हमेशा से ऐसी नहीं थी उन्हें इस मुकाम तक पहुचने के लिए काफी महनत करनी पड़ी बताया जाता है कि अनिल कपुर जब सपनों की नगरी मुंबई आये थे तब उनके परिवार की फाइनेंशल कंडीशन अच्छी नहीं थी संघर्ष के उन दिनों में पैरों में चपल जूते भी नहीं हुआ करते थे कई बार वे तपती सड़कों पर नंगे पाउं भी चले यहां तक की पैसों के लिए उन्हें राज कपुर के गैराज में भी काम करना पड़ा था अनिल कपुर गैराज में रहते भी थे हाला की बाद में उन्होंने एक कमरा किराय पर लिया था और वे काफी समय तक वहाँ पर रहे थे आसान नहीं था फिल्म के लिए एक्टरस को मनाना बॉलिवुड में कई ऐसे एक्टर्स हैं जो आज सूपर स्टार बन चुके हैं लेकिन करियर की शुरुवात में उन्होंने एक फिल्म में काम पाने के लिए काफी संघर्ष किया है ऐसे ही एक स्टार है अनिल कपुर जो आज इंडस्टरी के सूपर स्टार है अपनी एक्टिंग के साथ साथ वह अपनी फिटनेस को लेकर भी काफी पॉपुलर है लेकिन एक वक्त ऐसा भी था जब उनके साथ एक्ट्रेस काम करने से इंकार कर देती थी अपने करियर की शुरुवात में अनिल कपुर ने एक एक्ट्रेस को अपने साथ काम करने के लिए राजी करने के लिए खूप पापड़ मेले थे फिल्म वो साथ दिन में अनल के साथ काम करने से नसीर उद्दीन शाह ने भी इंकार कर दिया था लेकिन बॉनी कपूर जानते थे कि इन दो बड़े स्टार्स के सपोर्ट से अनल कपूर की नईया पार हो सकती है ऐसे में बॉनी कपूर ने नैसी रुद्दिन शाह को तो फीज से जादा देकर काम करने के लिए राजी कर लिया था लेकिन पदमिनी नहीं मानी पदमिनी को लापुरे को मनाने के लिए अनल कपूर ने एक्ट्रिस के घर के खूब धक्के खाए वह रोजाना एक्ट्रिस के घर टिफिन पहुचाने लगे पदमिनी के मना करने पर भी अनल नहीं माने और कहा कि जब तक वह फिल्म साइन नहीं करती वह रोज इसी तरह उनके लिए ताजा गर्मा गर्म खाने का टिफिन पहुचाते रहेंगे एक दिन पदमिनी को अनल की बात अच्छी लगी और उन्होंने फिल्म में काम करने के लिए हामी दे दी फिल्म वो साथ दिन बनी और सूपर हिट साबित हुई बता दे अनल कपूर के लिए फिल्मों में काम करना आसान नहीं था काफी स्ट्रगल के बाद अनिल कपूर की किस्मत का सितारा चमका था अपने करियर में उन्होंने कई छोटे छोटे रोल किये हैं बत और लीड एक्टर बनने के लिए उन्हें साउथ जाना पड़ा था तब जाकर वह बॉलिवुड में अपनी जड़े जमाने में काम्याब हुए थे कैसे शुरू हुआ फिल्मी करियर अनिल कपूर ने हिंदी फिल्म की शुरुवात उमेश महरा की फिल्म हमारे तुमारे में एक कैम्यो रोल के रूप में की थी उन्होंने अपनी पहली डेब्यू फिल्म की और 1980 में वे तेलगू फिल्म वर्म्स अव रिक्षम में मुख्य अभिनेता के रूप में दिखे जिसे बापू ने डैरेक्ट किया था इसके बाद उन्होंने कंणड फिल्मों में मणी रत्नम की फिल्म पलवी अनू पलवी से डेब्यू किया था येश चोपडा की फिल्म मशाल में अनिल कपूर को बेस्ट सपोर्टिंग अक्टर केटेगरी का फिल्म फियर अवार्ड मिला था एन्चंद्रा की फिल्म तेजाब के लिए उन्हें बैस्ट अक्टर का फिल्म फियर अवार्ड मिला और इसके बाद इंद्रा कुमार की फिल्म बेटा में उनके अभिनय के लिए उन्हें फिर से बैस्ट अक्टर का फिल्म फियर अवार्ड मिला उन्होंने बहुत सी आलोचनात्मक और आर्थिक रूप से सफल फिल्में की हैं जिसके लिए उन्हें Best Actor का Film Fair Critics Award मिला है ताल फिल्म के लिए उन्हें Film Fair का दूसरा Best Supporting Actor Award मिला पुकार फिल्म के लिए उन्हें Best Actor का National Film Award मिला नो एंट्री दिल धड़कने दो फिल्म के लिए उन्हें तीसरा Film Fair का Best Supporting Actor का Award मिला है इंटरनेशनल फिल्मों में कपूर का पहला रोल डैनी बॉयल की Academy Award विनिंग फिल्म स्लेम डॉग मिलियनेर में किया था जिसके लिए उन्हें Motion Picture में सबसे बहतरीन प्रदर्शन करने के लिए Screen Actor Guild Award मिला Action Series 24 के Artway Season में उनके प्रदर्शन को देखते हुए American Press ने उनकी काफी तारीफ भी की वैश्विक स्तर पर अनिल कपूर सबसे प्रसिद और भहचाने जाने वाले भारतिय एक्टर हैं दोस्तों अगर आपको अनिल कपूर की संघष से जुड़ी या स्टोरी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूले तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई जोज, जुनून और जस्बे से भरी स्टोरी के साथ तब तक के लिए वीडियो देखने का आपका बहुत बहुत थैन्यवाद